I am S.T.M. Shah and I welcome you. Change is the law of nature. प्रकृत्ती का नियम है, चेंज होना, अथात बदलाग प्रकृत्ती में होता ही होता है, but non-change is the law of soul and supreme soul, लेकिन आत्मा का रूप वह ही रहता है, आत्मा कभी नहीं बदलती और परमात्मा भी कभी नहीं बदलते, आज मैं आप के लिए बिलकुल नई चीज लाया हूँ, क्योंकि हम इसको बोलते बहुत हैं, मगर हमें इसकी अंग्रेजी नहीं पता. गुच्छे के गुच्छे वहाँ पढ़े थे, केरे के गुच्छे के गुच्छे पढ़े थे, फूलों के गुच्छे के गुच्छे पढ़े हुए थे और ग्रेप्स अंगूरों के गुच्छे के गुच्छे वहां पढ़े हुए थे गुच्छे के गुच्छे अंग्रेजी बनेगी लेकिन इसी के लिए पर जैसे फूर के गुच्छे हैं अंगूरों के गुच्छे हैं इनके लिए बंचे जाईगी और पंचे उसके लिए भी आईगी यानि बंच ओफ कीज जो चावी का गुछ्षण होता है उस्के बिसे बंचे रोफ बनानाज वर लाइं जैर वहां पर या गुच्छे कालुक EGEC पढ़े और भॉट. अभॉट का उच्छा तार्य गुच्छ पढ़ेजी युदि opioids खर दीजिए यही सिकhाने में आपको आया हूं कि हाई गुच्छे की अंग्रेजी एक नहीं होती, गुच्छे की गुच्छे की अंग्रेजी क्या होती है, लोगों को बिल्कुल नहीं पता, ताव का गुच्छा, clusters of stars, ताव के गुच्छे के गुच्छे, यदि ये गुच्छा कहना है, तो cluster कहलाएगा, clusters of stars were there in the sky, छुर्म को भी कह सकते हैं, ताव के गुच्छे के गुच्छे आकाश में थे, धाव के गुच्छे की अंग्रेजी अलग होगी, वो क्या होगी, ball of yarn, याली धेन, जो धाव का गुच्छा है, उसे ball of yarn देंगे, याल मने, धागा, वाद लाइन देर, ball of yarn, धाव का गुच्छा, वहां पड़ा हुआ था, ball of yarn, वाद लाइन, देर, अब देखें, बालो का गुच्छा, ये तो होगे, धाव का गुच्छा, लेकिन बालो को गुच्छे की अंग्रेजी अलग होगी, आपने देखी होगी, चुटिया, सिरपर, चुटिया की अंग्रेजी भी यही होगी है, जो प हेर, tuft of hair, इसकी अंग्रेजी बनेगी, there was a tuft of hair on his head, इसके शिरपर चुटिया थी, ये बालो का गुच्छा था, बालो का गुच्छा, tuft of hair, और शिर्टी चुटिया जो है, वो भी tuft of hair के लाएगी, कैसी लेगी है, मैं देखें, बालो का गुच्छा, tuft of hair के लाएगी, क